दोस्ते जैसे कि आप जानते हैं फिल्म इंडरस्टी में बहुत सारी एक्ट्रिसेज हैसी हैं जो अपनी फिटनेस का बहुत जादा खयाल रखती हैं और बढ़ती उम्र में भी पहले से जादा फिट और एक्टिव दिखाई देती हैं इसके अलावा कुछ तो ऐसी भी हैं जि जुडे रहें हमाई साथ वीडियो के आशित तक तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं नंबर एक रकुल परीट सींग सबसे भात करते हैं यह भी लिए भिने त्री रकुल प्रीज सिंग के बारे में बता दे कि रकुल प्रीज सिंग खुद को फिट रखने के लिए काफी टफ योगा का सहारा लेती है ताकि वो खुद को फिट रखें और अक्सर अपने इंस्टेग्राम पर तस्वीरे भी शेयर करती रहती है नमबर दो दिशा पटानी दूसरे नमबर पर नाम शुमारे बॉलिवर इंडरस्टी के खुबसूरत अदाकारा दिशा पटानी की तो बता दे कि दिशा पटानी खुद को फिट रखने के लिए योगा का सहारा लेती है जिहां ये खुद को फिट रखने के लिए काफी रफ एंट तफ योग फिल में दी है और आपको बता दे कि अभिनेतरी समानतारुट प्रभू खुद को फिट एंड फाइन रखने के लिए योगा का सहारा लेती हैं साथ ही बता दे कि योगा करने के साथ इन्होंने डाइट का भी काफी अच्छे से धयान रखा है नमबर चार रश्मिका मंदान की जिनके फिट एंड फाइन बॉडी से उनके खुबसूरती साब जलकती है रश्मिका मंदाना खुद को फिट रखने के लिए काफी योगा करती है और इन्होंने अपना एक डाइट रूटीन बनाया हुआ है जिसे ये स्ट्रिकली फॉलो करती है नमबर पांच मलाय का अर अबिनेतरी शिलपाशेटी जो की आज बॉलिवूर्ट इंडस्टी की फिटनेस क्वीन भी कही जाती है क्योंकि शिलपाशेटी खुद को फिट रखने के लिए काफी जादा योगा का सहारा लेती है और हमेशा अपनी स्ट्रिक डाइट फॉलो करती है जिनके फिटनेस के आज हर कोई मिसाले देता है नमबर साथ तारा सुतारिया बॉलिवूर्ट इंडस्ट्री की खुबसूरत अदाकारा तारा सुतारिया जिन्होंने बॉलिवूर्ट इंडस्ट्री में मरजावा और स्टुडेंट ऑफ दा इयर टू जैसी कई फिलमें दी है और बता दे कि देने वाली अभिनेत्री आलिया भट की जहां आज कोई नहीं कह सकता कि आलिया भट एक बच्चे की मा बन चुकी है क्योंकि उन्होंने अपनी बॉड़ी अभी तक मेंटेन की हुई है जहां यह अपने खाने में पूरा ध्यान देती है और कोई भी बाहर के आलतु- चीज नहीं खाती जिस वजह से आज इनका शरीर एकदम फेट है वेल दोस्तों इन अभी नेत्रियों के फिटनेस बॉड़ी के बारे में जानकर आप क्या कहना चाहेंगे आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही फिल्म इंडरस्ट्री से चुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चानल को सब्स्राइब करना ना भूलें